क्या आप एक Digital Coach हैं और आपके दिमाग में भी एक समस्या चल रही है कि जो मेरा personal number है क्या मैं उसे पब्लिक कर दूं या एक अलग से नंबर ले लूं? और ये सवाल काफी लोगों ने मुझसे पूछा है कि सुनील, मेरे पास एक personal number है, तो क्या मैं उसे पब्लिक करूं या एक और नंबर ले लूं Business के लिए, और मेरे पास दो नंबर हैं, उनमें से किसी को पब्लिक कर दूं या अलग से ले लूं। तो देखिए, इसमें ना बिल्कुल भी कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए आपको। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहता हूं कि आपका जो नंबर है वो आपके रिलेटिव्स के पास है, राइट, और जरूरी लोगों के पास है, और उनका नंबर आपके पास होगा और मोबाइल में नंबर सेव होगा। क्लियर है कि नहीं? अगर कोई जरूरी आदमी है और उसका नंबर आपके मोबाइल में सेव नहीं है तो आज नहीं तो कल हो जाएगा, या तो फिर वो आदमी उतना जरूरी नहीं है। तो जितने भी जरूरी नंबर होते हैं वो आपके मोबाइल में सेव होते हैं, राइट और रॉन्ग। तो जब भी आपको मोबाइल में कॉल आएगी तो उस पर नंबर लिखा होगा, नाम लिखा होगा, नाम, तो आपको पता लग जाएगा ये मेरे जरूरी व्यक्ति का है, रिलेटिव का है, किसका है। आप उठा लीजिए, नहीं उठाना है तो एक घंटे बाद कॉल बैक कर लीजिए, राइट। और अननोन नंबर है और आपको लग रहा है कि अमेज़न के कोरियर वाले का फोन हो सकता है तो उठा लीजिए, और कोई कोरियर नहीं आ रहा है तो मत उठाइए। ये इस तरीके से काम करता है जो मैं फॉलो करता हूँ। अल्टीमेटली मेरा ऑब्जेक्टिव है कि मैं फोन उठाता ही नहीं हूं, और बहुत दिन हो गए, चार पांच साल हो गए इस इंडस्ट्री में मुझे ऑनलाइन गए हुए, तो लोग मुझे फोन ही नहीं करते, लोग मुझे फोन ही नहीं करते। और जहां तक मुझे यकीन है जितने भी Digital Coach हैं मेरे जैसे, उनको लोगों ने फोन करना बंद कर दिया है। अब आप कहोगे ये तो नेगेटिव बात हो गई, लोग हमें फोन ही नहीं करेंगे। नहीं जी, लोग हमें व्हाट्सएप करते हैं। लोगों को आदत भी पड़ गई है कि सुनील किस समय फ्री होगा, तो मुझे early in the morning call आ जाती है कई बार, या लेट नाइट कॉल आती है। कोई जरूरी कॉल होती है तो आती है। पहले तो ऐसे भी कॉल आते रहते थे, हाँ जी सुनील जी क्या कर रहे हो, चल रहे हैं घूमने, या कुछ भी अननेसेसरी के कॉल्स बहुत आते थे। अब नहीं आते वो कॉल्स। लोगों को पता है यार, भैया जी Digital Coach हैं और उनको डिस्टर्ब नहीं किया जा सकता, राइट। और कॉल आती भी है एक बार, दो बार, तीन बार, हम उठाते ही नहीं है। हम उस टाइम कॉल बैक करते हैं जब हम फ्री होते हैं। एक बात। अब अगला पॉइंट यह है कि अगर कोई बंदे आपको एक, दो, तीन, चार बार कॉल कर रहा है तो ऑब्वियसली यार समथिंग अर्जेंट, या तो खुद कॉल पिक कर लो, ऐसी कोई धरती पलट नहीं जा रही है, ठीक है, या फिर उस फोन को अपनी वाइफ को, बच्चे को, घर में किसी और मेंबर को दे दो कि भाई आप उठा लो इस कॉल को।
ऐसा कोई दिक्कत वाला बात नहीं है। अपने को ना ज्यादा अननेसेसरी के प्रपंचों में बांधो मत कि भी कॉल उठाऊं नहीं उठाऊं। इफ यू फील लाइक मन कर रहा है उठा लो, मन नहीं कर रहा मत उठाओ। अरे अननोन लोग करते हैं, अननोन अननोन लोग आपको कॉल ही तो करते हैं यार, वो कौन सा आपको गोली मार देते हैं, वो कौन सा बम फोड़ देते हैं। आप फ्री हो, अननोन आदमी का कॉल आ रहा है उठा लो, फालतू बात कर रहा है फोन काट दो, बात खत्म। हर चीज को हुआ बनाने की जरूरत नहीं है, और खासकर ये ऐसी चीज नहीं है जो आपके बिजनेस को रोके। आगे और बताता हूं, पूरा समझ लीजिए, क्लैरिटी मिल जाएगी। लोग मुझे ज्यादातर व्हाट्सएप करते हैं, मैंने अपना जो पर्सनल नंबर है वही पब्लिक में दे दिया। अब लोग मुझे व्हाट्सएप करते हैं। व्हाट्सएप में भी पॉलिसी है कि जो मेरे हाई लेवल के मेंबर्स हैं उनका रिप्लाई मैं व्हाट्सएप पर कर देता हूं, और जो मेरे कम, जिन्होंने कम पे किया है, सीधी बात है यार, मेरा टाइम कीमती है, मैं हर किसी का रिप्लाई नहीं कर सकता। जो कम पे करते हैं, जो छोटे छोटी मेंबरशिप जिन्होंने ली हुई है, रिप्लाई उनको भी जाता है, उनको रिप्लाई जाता है please ask the question in the community, reply उनको भी जाता है, बट उनको कम्युनिटी में क्वेश्चन पूछना है। और अगर व्हाट्सएप पे ही रिप्लाई चाहिए then join my diamond membership, that is only for diamond members, right. और डायमंड मेंबर्स का भी ऐसा नहीं होता कि भाई बंदे ने मुझे व्हाट्सएप किया तुरंत रिप्लाई, भाई चौबीस घंटे हैं, मैं क्लास ले रहा हूँ, अभी वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, मैं लेसन बना रहा हूँ, मैं ब्लॉग लिख रहा हूँ, बहुत सारी चीजों में बिजी हो सकता हूँ, तो इमीडिएट रिप्लाई नहीं होता है। चौबीस घंटे में दीजिए आराम से, दस घंटे में दीजिए, आठ घंटे में दीजिए, एक टाइम डेडिकेट कर लीजिए कि इस समय मुझे व्हाट्सएप पर रिप्लाई करने हैं, राइट। और आपका बिजनेस अगर बड़ा है तो उस हिसाब से प्लान कर लीजिए। और अंत में मैं आपको अंत में कहना चाहता हूं, जो मुझे शुरू में कहना चाहिए था मैं अंत में फिर कहता हूं कि बिजनेस का phone number यार अलग रखो, पर्सनल नंबर को business phone number मत बनाओ। क्यों? उसका एक रीजन है। पहले तो खिलाड़ी बनो, किसी चीज से डरो मत, don't be scared of anything, किसी भी चीज से डरने की जरूरत नहीं है। मैंने अपना पर्सनल phone number दुनिया में फैला दिया है, मैं रिप्लाई नहीं करता, ना कॉल उठाता, कुछ नहीं करता, बट दूसरा नंबर भी फैला दिया है कुछ दिनों से, राइट। या फिर मेरे पर्सनल नंबर पे कॉल आएगी या व्हाट्सएप आएगा तो मैं रिप्लाई कर दूंगा कि कॉन्टेक्ट ऑन दिस नंबर. अब दूसरा नंबर किसके पास है? दूसरा नंबर है मेरे टीम मेंबर के पास। शुरू में तो टीम नहीं थी भाई, बिजनेस नहीं था इतना बड़ा, बट अभी टीम मेंबर्स हैं। एक टीम मेंबर के पास है नंबर, नहीं सिर्फ व्हाट्सएप, उसके पास भी सिर्फ व्हाट्सएप है, नंबर मेरे पास ही है, अलग फोन में रखा हुआ है, बट मैंने उसके फोन पर, उसके लैपटॉप पर व्हाट्सएप चालू करवा दिया है। तो वो बंदा वहां से व्हाट्सएप भी भेजता है स्टूडेंट्स को, वो बंदा वहां से व्हाट्सएप पर रिप्लाई भी कर देता है, कॉल उसको भी नहीं उठानी। यानी कॉल्स उठाने का तो हमारे यहाँ जीरो रूल है, no way, no calls at all. Call तो उठानी ही नहीं है। रिलेटिव्स की भी पटाख से कॉल उठा लेते ना हम, तो आपकी वैल्यू कम होती है। इससे ये पता चलता है कि आप तो चौबीस घंटे अवेलेबल हो।
आप तो वेल ले हो, तो रॉन्ग मैसेज जाता है। मत उठाइए कॉल्स को, उठाना ही बंद कर दीजिए। जब कोई दो तीन बार करे तो समझो अर्जेंट है, उसको भी फिर उस हिसाब से हैंडल करो कि किसी और से कॉल उठवा लो या बाद में फिर होके कॉल कर लो, और बोलिए sorry I was busy in something, मैं रियलाइज नहीं कर पाया। तो ये इतना ज्यादा टेंशन वाली बात नहीं है। तो पहली कोशिश ये कि नंबर सेपरेट होना चाहिए बिजनेस का। अगर आपके पास ऑलरेडी दो नंबर है, यार कितने ही नंबर लोगे, एक उसमें से ही एक को बिजनेस बना दो, उसमें से ही एक को बिजनेस बना दो। तो लाइन लगानी है क्या यार सिम कार्डों की? नहीं लगानी ना। एक नंबर बिजनेस बना दो, एक नंबर पर्सनल रखो। और पर्सनल नंबर दे भी दिया पब्लिक को गलती से या जानबूझ के, तो क्या आप सारे फोन उठाते रहेंगे हम? मैं कभी नहीं उठाता फोन भाई साहब, तीन चार साल हो गए ना लोग मुझे फोन करते। फिर धीरे धीरे ना वो यूनिवर्स को पता लग जाता है, लोगों को पता लग जाता है कि भाई कॉल करने का कोई फायदा नहीं, कॉल तो उठाते नहीं। और हमारा मैसेज बड़ा क्लियर है, आई डोंट टेक कॉल्स। अभी तो मेरे एक डायमंड मेंबर ने मुझे ज्वाइन किया, लाखों रुपए फीस दी। अब लाखों रुपए फीस देने के बाद बंदा थोड़ा सा ना होता है कि मैं मैंने लाखों रुपए दिए हैं, तो बंदे ने मुझे मिस कॉल किया, कॉल किया, मैंने उठाया नहीं। उसका मैसेज भी आया, Sunil I want to talk to you. मैंने कहा नहीं भाई सॉरी, पॉलिसी नहीं है, जूम पर आ जाओ, जूम पर एक घंटा बात कर लो, फोन नहीं उठाऊंगा, that is the policy. I hope इस डिस्कशन से आपको बहुत सारी बातें क्लियर हो गई होंगी। और डरिए मत, किससे डरते हो आप? अननोन अननोन चीजों से डरते रहते हो। सबसे इंपॉर्टेंट है वेबिनार बनाइए, सबसे इंपॉर्टेंट है लाइव कोचिंग दीजिए, अपने कोर्सेज रिकॉर्ड कीजिए, सबसे इंपॉर्टेंट है कम्युनिटी की हेल्प कीजिए, बाकी सारी भसड़ सॉल्व हो जाएंगी। और बाकी सारी चीजों को नेक्स्ट लेवल पर लेके जाना चाहते हो, टेक्निकली सारी प्रॉब्लम्स सॉल्व करना चाहते हो, हर समस्या का सॉल्यूशन चाहते हो और बड़े लेवल के Digital Coach बनना चाहते हो, तो मैं आपकी सेवा में हाजिर हूँ। हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ आपके सिस्टम को टॉप लेवल पर लेके जाएंगे, नेशनल लेवल पर, इंटरनेशनल लेवल पर गूगल सर्च में आपको एक ब्रांड बनाएंगे। यूट्यूब पर भी आप रॉक करेंगे, इंस्टा पर भी रॉक करेंगे, फेसबुक पर भी रॉक करेंगे, एंड आपको ऑर्गेनिक लीड्स बहुत सारी मिलेंगी, जहां बहुत कम पैसा खर्च होगा, लीड्स आएंगी और आपको हाई टिकट स्टूडेंट्स मिलेंगे। मेरे वीडियोस बड़े सिंपल होते हैं, लोगों को लगता है ये क्या बताएगा। मैं भाई साहब आपको बता रहा हूँ, जितने भी फैंसी एड्स आते हैं ना फेसबुक इंस्टाग्राम पर, सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग हमारा जो है सिस्टम है, और ये हम दस साल से कर रहे हैं। हम लॉकडाउन की, कोरोना की पैदाइश नहीं है, दस साल हो गए हमें एसईओ डिजिटल मार्केटिंग करते हुए, तो बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग है हमारा फंडा, right. That's all, thank you very much. नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।